हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? होपफुली फाइन होंगे। तो एक और वीडियो लेकर हम आपके सामने प्रेजेंट हैं। इस वीडियो में क्या डिस्कस करने वाले हैं? इस वीडियो में हम हर वीकेंड की तरह कुछ अच्छे लॉजिकल सेटअप डिस्कस करने वाले हैं स्टॉक्स में। साथ में लास्ट वीक जो हमने लॉजिकल सेटअप डिस्कस किए थे उनका क्या करंट स्टेटस है उनको डिस्कस करने वाले हैं। तो आइए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और उन सेटअप्स को डिस्कस करते हैं जो आने वाले वीक्स में काफ़ी अच्छे मूव दिखा सकते हैं, और सबसे ज़रूरी चीज़ उन सेटअप्स के पीछे का लॉजिक क्या उन्हें डिस्कस करते हैं, क्योंकि हम मार्केट में अपनी हार्ड एंड मनी लगाते हैं तो जब तक उसके पीछे एक पर्टिकुलर लॉजिक ना हो हमें ऑब्वियसली नहीं जंप करना चाहिए। तो लॉजिक होना सबसे ज़रूरी है। तो हम सबसे ज़्यादा फोकस जो करेंगे वो लॉजिक पे ही करेंगे कि क्या लॉजिक है जो इन स्टॉक्स में हमें ये बाय या सेल की रिकमेंडेशन दे रहा है। तो आइए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो ग्यारह सेटअप्स हैं, ग्यारह में तीन नए हैं और आठ प्रीवियस वीक के कंटिन्यू हो रहे हैं। तो इन सब चीज़ों को हम डिस्कस करते हैं। स्टार्ट करते हैं सबसे पहले आईसीआईसीआई प्रू से। ये बेसिकली लास्ट हफ्ते रिकमेंड किया था, क्यों रिकमेंड किया था वो डिस्कस करते हैं। तो अगर हम देखें तो शेयर ने अपना ऑल टाइम हाई 724 का बनाया था लास्ट साल सितंबर 2021 में, last to last year sorry, अब तो 2023 आ चुका है। उसके बाद शेयर एक डिसेंट करेक्शन में आया और मार्च 2022 में बाउंस बैक किया, काफ़ी अच्छा। 29 अगस्त से इसके क्वार्टरली रिजल्ट आए थे जो थोड़े से डिसअपॉइंटिंग थे, वहाँ से शेयर करेक्शन में आया और शेयर अपने प्रीवियस support के आसपास आ गया था। और लास्ट वीक इसने बुलिश एनगल्फिंग कैंडल बनाई थी जो बुल के कमबैक का इंडिकेशन दे रही थी। साथ में ये डबल बॉटम की एग्रेसिव एंट्री भी थी। Again double bottom one of my favourite pattern है जो काफ़ी कन्विंसिंगली मार्केट में वर्क करता है। आ, तो बुलिश एनगल्फिंग था, aggressive entry of double bottom थी। साथ में जब लास्ट हफ्ते हमने इसे रिकमेंड किया था तो हमने इसमें moving average, another my favourite tool thirteen E M A लगा के हमने क्रॉस चेक किया था कि डेली चार्ट में उसे गेन भी कर गया था। तो ये कहीं ना कहीं इंडिकेशन थी कि इस शेयर में मोमेंटम आने की। अगर मैं आपको दिखाऊं, ये डेली चार्ट है। लास्ट वीक जब हमने इसे रिकमेंड किया था तब उसको ये गेन भी कर गया था, तो मोमेंटम आने का इंडिकेशन दे भी रहा था और मोमेंटम आया भी है, काफ़ी अच्छा मोमेंटम आया। और जो हमारा पहला टारगेट था वो था 475 का, जो सक्सेसफुली हिट हो गया। अगर आप देखोगे तो इस हफ्ते का जो हाई है वो है 477.80 का। तो जो पहला टारगेट है वो सक्सेसफुली हिट हो गया है और वीकली 13 EMA के आसपास आ चुका है। जिन्होंने ट्रेड ली थी मैं उम्मीद करता हूँ उन्होंने प्रॉफिट बुक कर लिया होगा। जो अगले टारगेट के इंतज़ार में बैठे हैं उनके लिए थोड़ा सा कंसर्न वाला थिंग ये है कि 475 के ऊपर क्लोजिंग नहीं आई है। अगर 475 के ऊपर क्लोजिंग आती only then we can expect कि ये 500 तक कैरी ऑन हो सकता है। तो अगर आपने प्रॉफिट बुक कर लिया बहुत अच्छी बात है, मेरे हिसाब से बुक कर लेना चाहिए था। नहीं किया तो कॉशियसली वॉच करिए और अगर 475 के ऊपर क्लोजिंग देता है तो 475 को अपना स्टॉप लॉस लेके 500 का आप इंतजार कर सकते हैं, नहीं देता प्रॉफिट बुक करके निकल जाइएगा, ठीक है। तो पहला सेटअप था, फर्स्ट टारगेट आ चुका है, रेस्ट के लिए हम वेट कर सकते हैं, वो हमारी कॉल है, मगर तभी वेट करना चाहिए जब ये फर्स्ट टारगेट के ऊपर यानी 475 के ऊपर क्लोजिंग दे दे। तो इस हफ्ते हमारा फर्स्ट टारगेट अचीव हो चुका है, तो मैं इस ट्रेड को क्लोज कर रहा हूँ। अगर आप स्टिल वेट कर रहे हैं तो 475 के ऊपर क्लोजिंग आने का वेट करके अगले टारगेट के लिए बैठ सकते हैं। अगला सेटअप जो इस हफ्ते का नया है, Mahindra and Mahindra M and M. अब इसको क्यों इंक्लूड किया वो देख लेते हैं। तो अगर शेयर की थोड़ी बहुत हिस्ट्री करें तो ऑटोमोबाइल सेक्टर का शेयर है, ऑल टाइम हाई ज़्यादा पुराना नहीं है, अभी लगा है कुछ हफ्तों पहले या कुछ महीनों पहले कहना बेटर रहेगा, अक्टूबर में लगा था अराउंड 1366 का। वहाँ से शेयर एक हेल्दी करेक्शन में आया, कोई डीप करेक्शन नहीं था, हेल्दी करेक्शन था। बारह सौ रुपये का एक इंपॉर्टेंट support है, वहाँ से बाउंस बैक किया है शेयर ने। अगर आप देखोगे तो अक्टूबर में बाउंस बैक किया है, नवंबर में बाउंस बैक किया है और अभी भी बाउंस बैक किया है पिछले हफ्ते। इस हफ्ते एक तो बड़ा इंपॉर्टेंट लेवल है 1250 का, उसके ऊपर क्लोजिंग देकर गया है, पहली पॉजिटिव चीज़। दूसरी 13 EMA के ऊपर क्लोजिंग देकर गया वीकली, जो दूसरी पॉजिटिव चीज़ है। अगर हम डेली चार्ट में इसे रिफर करें तो ये डेली चार्ट है। डेली चार्ट में अगर आप देखोगे तो फ्राइडे 13 EMA के ऊपर क्लोजिंग देकर गया, डिस्पाइट मार्केट वीक थी बट शेयर स्ट्रॉन्गनेस शो कर रहा था। तो तीन तीन पॉजिटिव थिंग है जो उसके फेवर में है, आ, चार पॉजिटिव थिंग है बेसिकली। 1200 का support आ रहा था, वहाँ पर बुलिश एंगल्फिंग बना के बाउंस बैक किया है। इस हफ्ते फॉलो अप रैलिंग आई है और 1250 का लेवल भी गेन करा है। वीकली 13 EMA के ऊपर क्लोजिंग देकर गया, डेली 13 EMA के ऊपर क्लोजिंग देकर गया। अगले हफ्ते मार्केट बाउंस बैक करती है, मार्केट भी बड़े इंपॉर्टेंट सपोर्ट्स पे है, तो ये शेयर एक आइडियल कैंडिडेट है जिसमें हम बाय की पोजीशन ले सकते हैं। 1240 का on weekly closing basis stop loss रख सकते हैं और जो टारगेट हम इसमें एक्सपेक्ट कर सकते हैं 1275 तो मेरे ख्याल से मंडे अगर मार्केट गैप अप खुली तो ये मंडे ही लगा देना चाहिए, और 1275 के ऊपर क्लोजिंग देता है तो हम 1300 के टारगेट तक इंतज़ार कर सकते हैं। तो काफ़ी अच्छा सेटअप बन रहा है, इसे हम नेक्स्ट हफ्ते वॉच कर सकते हैं। आगे चलते हैं, तीसरा सेटअप है bata india का। आ, bata india को हमने दो हफ्ते पहले रिकमेंड किया था। शेयर का ऑल टाइम हाई अगर हम देखें तो वो लगा है ट्वेंटी टू सिक्सटी टू का, जो नवंबर 2021 में लगा था, लास्ट टू लास्ट ईयर। अब 2023 आ गया है, तो लास्ट ईयर बोलने की आदत छोड़नी पड़ेगी। वहाँ से शेयर में डीपली करेक्शन आया, आ, अच्छा खासा करेक्शन था। 1607 का शेयर ने बॉटम बनाया, जून में वो बेसिकली इन्फ्लेशन वाला जो बॉटम था वहाँ से बाउंस बैक किया।
और मार्केट करेक्शन में आई तो शेयर भी करेक्शन में आया, अपने उसी लेवल्स के आसपास आ गया था। तो 200 वीकली मूविंग एवरेज का support आ रहा था, 1600 से 1625 का एक support zone आ रहा है। तब लास्ट टू लास्ट हफ्ते रिकमेंड किया गया था। 1600 on weekly closing basis stop loss था, 1650 और 1700 के टारगेट थे। लास्ट वीक इसने अपना पहला टारगेट अचीव कर लिया था, 1661 का हाई था और ऑब्वियस है हमें पहले टारगेट पे प्रॉफिट बुक कर लेना था। बट कंसर्निंग थी क्या थी, 1650 के ऊपर क्लोजिंग नहीं कर गया था। 1650 के ऊपर क्लोजिंग देता तो हम 1700 तक का वेट करते। ऑब्वियस उसने नहीं दी थी तो प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए था, जैसे आईसीआईसीआई प्रू वाला केस है। तो जिन्होंने लास्ट हफ्ते प्रॉफिट बुक कर लिया था बहुत अच्छी बात है। अगर आप दूसरे टारगेट का वेट कर रहे थे तो नीचे आ गया शेयर, अपने वही support zone के आसपास आ गया मार्केट में वीकनेस के कारण। तो अब क्या कर सकते हैं, ऑब्वियस है आप लोग वेट कर सकते हो, अभी ट्रेड गलत तो हुई नहीं है। दोबारा 1650 का वेट करो, वहाँ पर आए प्रॉफिट बुक कर लेना, और अगर 1650 के ऊपर क्लोजिंग देता है तो 1700 तक का आप वेट कर सकते हो। फर्स्ट टारगेट अचीव हो चुका था लास्ट हफ्ते ही, मैंने लास्ट हफ्ते ही कहा था कि आपको निकल जाना चाहिए, क्योंकि 1650 के ऊपर क्लोजिंग आना ही एक सिंगल कंडीशन है जो इसे 1700 तक ड्रैग कर सकते हैं, वो क्लोजिंग आई नहीं है। तो फर्स्ट टारगेट अचीव हो चुका है, तो हम इस ट्रेड को क्लोज कर रहे हैं। इस हफ्ते के बाद अगले हफ्ते हम इसे कैरी ओवर नहीं करेंगे लाइक आईसीआईसीआई प्रू। अगर आप स्टिल वेट कर रहे हैं तो मैं आपके लिए बता देता हूँ, सेटअप बना हुआ है, आप स्टिल वेट करिए, 1650 आने पे प्रॉफिट बुक किया जा सकता है। अब irctc ये भी लास्ट टू लास्ट हफ्ते ही रिकमेंड हुआ था। क्यों रिकमेंड हुआ था, एक बार शेयर का हम वो देखें ओवरऑल स्ट्रक्चर, तो 1279 का ऑल टाइम हाई है, काफ़ी बैडली पिटा शेयर उसके बाद एक डेढ़ साल में, और जून में इसमें, जुलाई जून में इसने बॉटम लगाया था 557 का, अराउंड 50% से ज़्यादा कर करेक्शन हुआ शेयर में। काफ़ी अच्छा बाउंस बैक किया था, फिर करेक्शन में आया था। एक तो इसमें ऑफर फॉर सेल की न्यूज़ आई थी, मार्केट भी वीक था, तो काफ़ी बढ़िया पिटाई हुई शेयर की। support zone आ रहा था 575 से 600 का, वहीं पर आया था शेयर, तब इसे रिकमेंड किया गया था। 625 और 650 के टारगेट थे, जो इसने इस हफ्ते सक्सेसफुली अचीव कर दिए। अगर आप देखोगे इस हफ्ते का हाई है 654.80 का। लास्ट हफ्ते इसने क्या किया था, सिक्स सॉरी ये है लास्ट हफ्ता, हाँ 645 तक इसने टारगेट अचीव किए थे। 645 के हाई था और जो पहला टारगेट था 625 उसके ऊपर क्लोजिंग देकर गया था। तब मैंने ये कहा था कि पहले टारगेट के ऊपर क्लोजिंग दे गया तब आप दूसरे का वेट कर सकते हैं। एकदम कॉन्ट्रास्टिंग है as compare to ICICI Pru या bata india. उसमें क्या है, पहले टारगेट के ऊपर क्लोजिंग नहीं आई है, पहला जब लेवल गेन होगा ऑब्वियस है तभी तो दूसरा आएगा। तो 625 के ऊपर क्लोजिंग देकर गया था, तब हमने इसे होल्ड करने को कहा था, साढ़े छः सौ तक के टारगेट थे, तो दोनों अचीव हो गए। तो ऑब्वियस है इस ट्रेड को क्लोज करना ही बेटर रहेगा। तो बोथ टारगेट अचीव हो गए। मैं उम्मीद करता हूँ आप लोगों ने अपने प्रॉफिट बुक कर लिया होगा, किसी ने ये लिया होगा, और अगर किसी ने मिस कर दिया कोई बात नहीं, नए सेटअप और बनते रहेंगे, आप उसमें इसे ट्रेड कर सकते हैं। तो ये था। अब आगे चलते हैं। अगला था पीडी लाइट। पीडी लाइट का अगर हम ओवरऑल स्ट्रक्चर देखें तो काफ़ी स्ट्रॉन्ग शेयर है, one of the market favourite है, कोई ऐसा बड़ा पिटाई या करेक्शन में आता नहीं है, one of the market leader है। ऑल टाइम हाई 2918.95 तक था, वहाँ से एक बड़े हेल्दी 20% के करेक्शन में शेयर खड़ा हुआ है। 2500 एक बड़ा इंपॉर्टेंट लेवल है शेयर का, हॉरिजॉन्टल प्रोस्पेक्टिव से, गैन प्रोस्पेक्टिव से, और उसी लेवल पे bullish thrusting कैंडल की फॉर्मेशन करी थी। bullish thrusting अगर किसी बिगनर को नहीं पता तो एक candlestick पैटर्न होता है जो ये इंडिकेट करता है कि मार्केट में बुल कमबैक कर चुका है, यानी बुल के वापसी का या कमबैक करने का इंडिकेशन देता है। बट इस bullish thrusting के साथ ज़्यादा भरोसा इसलिए था क्योंकि ये हवा में नहीं लेवल पे बना हुआ था 2500 के। तब इसको लास्ट वीक कंटिन्यू करने को कहा था हमने। 2500 on weekly closing basis stop loss था, 2600 और 2650 के हमारे टारगेट थे। इस हफ्ते टारगेट तो अचीव नहीं हुआ है, जो इसका हाई है 2560 का है। स्टॉप लॉस भी नहीं गया, ऑब्वियस है 2522 पे क्लोजिंग आई है, तो स्टिल सेटअप बना हुआ है, आप इसमें इंतज़ार कर सकते हैं। हो क्या रहा है अगेन इसके सेटअप को हम देखें डेली चार्ट में जाके, तो भाई साहब ये थर्टीन ई एम ए को रसिस कर रहे हैं, गेन नहीं कर पा रहे हैं। अगर आप देखोगे पिछले छः सात दिन से उसी को रसिस कर रहे हैं। बेसिकली यहाँ से मोमेंटम आया था, मोमेंटम थर्टीन ई एम ए पे जाके एग्जॉस्ट हो गया था। तो सेटअप ओवरऑल वीकली चार्ट में स्ट्रॉन्ग है, बट डेली चार्ट में एक थर्टीन ई एम ए की हर्डल है जो ये गेन नहीं कर पा रहा है। Once thirteen E M A gain करता है मोमेंटम आ जाएगा, श्योर शॉट छब्बीस सौ तो कहीं नहीं गया, और छब्बीस सौ के पचास, छब्बीस पचास के टारगेट भी ये लगा सकता है। तो जिन्होंने लास्ट हफ्ते लिया था वो इंतज़ार करें, जिन्होंने नहीं लिया वो एक इसमें एक्स्ट्रा ट्रिगर का और इंतज़ार कर सकते हैं कि जैसी थर्टीन ई एम ए गेन करे जंप कर सकते हैं। तो मोमेंटम में जंप करेंगे तो उन्हें प्रॉफिट होपफुली जल्दी मिल जाएगा। ठीक है, तो कंक्लूजन यही है, आपने ले लिया था इंतज़ार करें, नहीं लिया तो एक स्मार्ट मूव ये कर सकते हैं कि थर्टीन ई एम ए गेन करते ही ले लें। छब्बीस सौ का टारगेट मेरे हिसाब से कहीं नहीं गया, छब्बीस पचास के लेवल भी आ सकते हैं अगर छब्बीस सौ के ऊपर क्लोजिंग आए तो। ये मैंडेटरी कंडीशन है।
उसके बाद चलते हैं, दूसरा सेटअप है balkrishna industries, ये इस हफ्ते नया है। ओवरऑल स्ट्रक्चर की बात करें तो शेयर का ऑल टाइम हाई ये लगा हुआ है 2723 का लगा हुआ है, और वहाँ से शेयर काफ़ी डिसेंट करेक्शन में आया। बीच में जब ये अपने बॉटम्स पे घूम रहा था, यहाँ पे ये जो इसने बॉटम बनाया था अक्टूबर में, काफ़ी रिकमेंड किया था हमने इसे और मैंने काफ़ी डिसेंट प्रॉफिट भी इसमें अर्न किया था इस दौरान। आ, उसके बाद शेयर ने थर्टीन ईयर में गेन करके मोमेंटम में आ गया। अब हुआ क्या, शेयर का ओवरऑल स्ट्रक्चर 2150 का एक बड़ा इंपॉर्टेंट लेवल था, लास्ट थ्री वीक से उसे रेसिस्ट कर रहा था। इस हफ्ते बड़े कन्विंसिंगली उसके ऊपर क्लोज देकर गया। क्लोजिंग आई है 2211 की, और एक इंपॉर्टेंट लेवल और है 2200, उसके ऊपर भी हल्की सी क्लोजिंग देकर गया। डिस्पाइट वीक मार्केट में टायर सेक्टर में स्ट्रांगनेस थी लास्ट वीक, अपोलो भी चल रहा था, जेके भी चल रहा था, ये भी चल रहा था ऑब्वियस है। और 2150 का लेवल भी इसने गेन कर दिया, 2200 का भी कर दिया। डेली चार्ट अगर हम देखें तो ये डेली चार्ट का स्ट्रक्चर है, डेली चार्ट में भी स्ट्रांग है। अगर आप देखोगे तो पिछले हफ्ते पहले तीन दिन इसने थर्टीन ई एम ए पे कंसोलिडेशन दिखाया और लास्ट टू डेज थर्सडे और फ्राइडे फॉलो अप रैलिंग आई है। अगर आप देखोगे यहाँ से थर्टीन ई एम ए को बड़ा बढ़िया रिस्पेक्ट कर रहा है शेयर नवंबर मिड से, ठीक है। तो शेयर डेली चार्ट में तो मोमेंटम में है ही, वीकली में बड़ा स्ट्रांग बंद हुआ है। तो मैं जो यहाँ से टारगेट देख पा रहा हूँ, मुझे ऐसा लगता है 2250 के टारगेट आ जाने चाहिए और 2300 तक के भी टारगेट अगर ये दिखा सकता है, अगर 2250 के ऊपर क्लोजिंग दे दे तो 2150 का हम वीकली क्लोजिंग बेसिस पे स्टॉप लॉस रख सकते हैं। 2250 और 2300 तक के हम इसमें टारगेट का इंतज़ार कर सकते हैं, जो हम यहाँ से टारगेट आने के चांसेस है। 2250 तो आ जाना चाहिए और 2300 तक के भी टारगेट ये दिखा सकता है, ठीक है। ये अगला सेटअप था। अब एक सेटअप ये देखते हैं, eicher motors बाद में देख लेंगे। कोटक ये लास्ट हफ्ते रिकमेंड किया था, क्यों किया था? आ, क्योंकि शेयर का बड़ा इंपॉर्टेंट लेवल था थर्टीन सॉरी एटीन हंड्रेड का, उस पर बुलिश हरामी की फॉर्मेशन करके गया था। अगर किसी बिगनर को बुलिश हरामी नहीं पता तो बुलिश हरामी भी एक कैंडल पैटर्न होता है जो बुल के कमबैक का इंडिकेशन देता है, तब इसको बाय करने के रिकमेंडेशन दी थी। और अगर हम देखें हैं आ, हुआ क्या इस हफ्ते मार्केट में सेलिंग आई, बैंक निफ्टी में सेलिंग आई और शेयर के प्राइस में फॉल आ गया। अगर हम ओवरऑल इसका स्ट्रक्चर देखें डेली चार्ट में जाके, तो डेली चार्ट की अगर हम बात करें, डेली चार्ट में अगेन ये थर्टीन ई एम ए को रेसिस्ट कर रहा था। अगर आप देखोगे तो लास्ट वीक जब हमने इसे रिकमेंड किया था तो अगेन मैंने यही बात कही थी कि इसमें आप एक ट्रिगर का वेट कर सकते हैं कि थर्टीन ई एम ए को गेन करें, वैसे ही जंप कर सकते हैं इसमें।
और हुआ क्या, ये थर्टीन ई एम ए को गेन नहीं कर पाया है और इसलिए इस शेयर में वहाँ से फॉल आ गया है, ठीक है। तो अब क्या हम इसमें कर सकते हैं, तो अगेन वीकली सेटअप अच्छा दिख रहा था, बट डेली में थर्टीन ई एम ए को रेसिस्ट कर रहा था और उस हर्डल को शेयर क्रॉस नहीं कर पाया, तो शेयर में सेलिंग आ गई है। और शेयर की जो क्लोजिंग आई है वो 1786 आई है। Stop loss 1795 on weekly closing basis था जो हिट हो चुका है। आ, मगर मुझे ऐसा लगता है कि जो स्टॉप लॉस है बहुत माइन्यूटली हिट हुआ है और शेयर अपने support के आसपास ही चल रहा है। तो अगर आपने ट्रेड ली थी तो स्टॉप लॉस तो हिट हो चुका है, आप एग्जिट कर सकते हैं, कर चुके होंगे या कर सकते हैं। अगर आपने नहीं एग्जिट किया तो मुझे ऐसा लगता है कि आपको इंतज़ार कर लेना चाहिए। एटलीस्ट आप इसे 1795 की जगह 1775 कर सकते हैं और इंतज़ार कर सकते हैं। अपने सपोर्ट्स पे ये अगर हम देखें तो अक्टूबर सितंबर में इसने यहीं पे बॉटम बेस करा था, तो उन्हीं लेवल्स के आसपास घूम रहा है। चांसेस हैं कि एक बाउंस बैक आ सकता है अगर अगले हफ्ते मार्केट में बाउंस बैक आया, जिसके काफ़ी हायर चांस दिख रहे हैं। बट ये 1775 तोड़ता है तो वीक हो जाएगा और फर्दर फॉल इसमें आ सकता है। तो अगर हम ओवरऑल कंक्लूड करें, वीकली चार्ट में सेटअप स्ट्रॉन्ग था। डेली चार्ट में जो हमने एक ट्रिगर दिया था कि थर्टीन ईएमए में गेन करे वैसे ही जंप कर सकते हैं, वो ट्रिगर आया ही नहीं। थर्टीन ईएमए में इसने गेन किया ही नहीं, पाँचों दिन ये थर्टीन ईएमए को रेसिस्ट करता रहा और एट द एंड इसने गिव अप कर दिया और फ्राइडे को काफ़ी अच्छी सेलिंग आई है। और जो वीकली बेसिस का सेटअप था उसके स्टॉप लॉस के बहुत नीचे, थोड़ा सा नीचे क्लोजिंग देकर गया। तो अगर आपने लॉस बुक कर लिया है अच्छी बात है। अगर आप वेट कर रहे हैं तो एक आपको मेरे हिसाब से 1775 का स्टॉप लॉस ले लेना चाहिए, वेट कर सकते हैं। और मार्केट बाउंस बैक करा तो काफ़ी हायर चांसेस है कि ये शेयर बाउंस बैक कर सकता है, ठीक है। आगे चलते हैं, आरती इंडस्ट्री बताया था, क्यों बताया था पहले इसका लॉजिकल सेटअप डिस्कस कर लेते हैं। तो ओवरऑल अगर स्ट्रक्चर देखें तो शेयर का ऑल टाइम हाई 4 डिजिट का है, डबल वन सिक्स एट का है। वहाँ से शेयर काफ़ी अच्छे खासे करेक्शन में चल रहा है, 50% के आसपास के करेक्शन में चल रहा है अप्रॉक्सीमेटली। और शेयर का बड़ा इंपॉर्टेंट लेवल था 600 का, हॉरिजॉन्टल पर्सपेक्टिव से, गैन पर्सपेक्टिव से, आ, तब इसे रिकमेंड किया था। और वहीं पर इसने bullish thrusting की फॉर्मेशन करी थी। bullish thrusting एक candlestick पैटर्न होता है जो बेसिकली बियर के कमबैक का, सॉरी बुल के कमबैक का इंडिकेशन देता है। तब रिकमेंड किया था शेयर को। शेयर का पहला टारगेट था 625, दूसरा था 650। इस हफ्ते जो शेयर का हाई लगा है वो 620 रुपीज़ का लगा है, 619.80 का। तो अपना टारगेट अचीव नहीं किया और जो मार्केट में सेलिंग है उस कारण शेयर गिर गया है। इसमें भी अगर हम देखेंगे तो एक बार डेली स्ट्रक्चर देख लेते हैं थर्टीन ई एम ए लगा के, आ, फिर अपना जो डिस्कशन है वो आगे कंटिन्यू कर लेते हैं। तो अगर हम इसमें थर्टीन ई एम ए लगाएं और अगेन डेली चार्ट में चले सेम कहानी है जो कोटक में है। इसमें भी हमने सेम था कि वीकली चार्ट में शेयर स्ट्रॉन्ग दिख रहा था बट डेली चार्ट में थर्टीन ई को गेन नहीं कर रहा था। तो जो इस ट्रेड का ट्रिगर था वो यही था कि थर्टीन ई में गेन करें, हम जंप कर सकते हैं। थर्टीन ई में इसने गेन नहीं किया बट स्टिल वीकली सेटअप को इसने नेग्लेक्ट भी नहीं किया है। वीकली सेटअप स्टिल बना हुआ है और शेयर स्टिल अपने स्टॉप लॉस के ऊपर बंद होके गया तो इस ट्रेड में तो वेट करना चाहिए। जिन्होंने लिए थे लास्ट हफ्ते वो तो वेट करें, जिन्होंने नहीं लिए सेटअप वीकली स्ट्रांग है बट डेली में वो थर्टीन ई एम ए का ट्रिगर नहीं मिल रहा है। लास्ट हफ्ते भी मैं इस पर डिस्कशन कर रहा था कि शेयर्स में मोमेंटम नहीं है, बेसिकली थर्टीन ई एम ए पे गिव अप कर दे रहे हैं, शेयर का इंडेक्सेस ही गिव अप कर दे रही हैं। तो जिन्होंने नहीं लिया सेटअप स्टिल बना हुआ थर्टीन ई एम ए ब्रेक का वेट कर सकते हैं डेली चार्ट में और ब्रेक करते ही जंप कर सकते हैं। सेटअप ओवरऑल ठीक है, ठीक है। eicher motors में चलते हैं। eicher motors इस हफ्ते की नई पिक है, थर्ड पिक है। शेयर का ऑल टाइम हाई लगा है थर्टी एट एट्टी नाइन का, थर्टी फर्स्ट ऑफ अक्टूबर को। वहाँ से शेयर करेक्शन में आया और शेयर का एक काफ़ी इंपॉर्टेंट लेवल था अराउंड बत्तीस सौ पचास रुपये का। आ, शेयर ने क्या करा, आ, एक बुलिश पियर्सिंग कैंडल की फॉर्मेशन करी थी। शेयर का बेसिकली एक जोन था थर्टी टू हंड्रेड से थर्टी टू फिफ्टी का। लास्ट हफ्ते उसने बुलिश पियर्सिंग कैंडल की फॉर्मेशन करी थी जो बुल के कमबैक को शो कर रहा था। इस हफ्ते फॉलो अप बाइंग आई है और सबसे अच्छी उस बाइंग का ये पॉजिटिव साइड है कि बत्तीस सौ पचास के बहुत माइन्यूट से ऊपर क्लोजिंग देकर गया, बट देकर गया है। काफ़ी इंपॉर्टेंट लेवल है शेयर का। डेली चार्ट में देखें तो थर्टीन ई एम ए के ऊपर गेन करके गेन इसने थर्सडे को ही कर लिया था। फ्राइडे की सेलिंग में भी उसे सस्टेन करके गया है, ऊपर ही क्लोजिंग देकर गया है। तो हम ओवरऑल कह सकते हैं कि वीकली चार्ट में सेटअप स्ट्रांग है और डेली चार्ट में थर्टीन ई एम ए को रेसिस्ट भी नहीं कर रहा है शेयर, उसको गेन करके सस्टेन करने का ट्राई कर रहा है, यानी शेयर को बाई किया जा सकता है। आ, जो टारगेट इन इसमें एक्सपेक्ट कर सकते हैं, टारगेट थर्टी फोर हंड्रेड की जगह मेरे हिसाब से पहला टारगेट आप थर्टी थ्री हंड्रेड का एक्सपेक्ट कर लीजिए इसमें, आ, वो तो लग ही जाना चाहिए। और जो दूसरा टारगेट आप इसमें रख सकते हैं वो थर्टी थ्री फिफ्टी का रख सकते हैं, ठीक है। तो ये दो टारगेट हैं जो आप इसमें एक्सपेक्ट कर सकते हैं। Stop loss thirty two hundred on weekly closing basis रख सकते हैं। होपफुली ये सेटअप भी क्लियर होगा। अगला है godrej agrovet. जितनी भी रिकमेंडेशन आई है, फर्स्ट है जो नॉन फ्यूचर एंड ऑप्शन वाला हम पिक करते हुए आ रहे हैं दो हफ्ते से, कि काफ़ी अच्छा सेटअप बना हुआ है। शेयर का ऑल टाइम हाई seven forty six point eight zero का था, वहाँ से शेयर एक डिसेंट करेक्शन में आया और शेयर का एक बड़ा पुराना support zone आ रहा है चार सौ चालीस से चार सौ पचास का, वहाँ पर आया था और bullish thrusting candle की फॉर्मेशन करी थी अगेन। डेली चार्ट में हम देखें तो डेली चार्ट में डबल बॉटम की इसने एग्रेसिव एंट्री बनाई थी। कहानी इसके साथ भी सेम है। अगर हम लगाएं मूविंग एवरेज एक्सपोनेंशियल और कौन सा लगाएं, ऑब्वियस है वन ऑफ my favourite thirteen लगा सकते हैं, वही है, उसी पे कंसोलिडेशन कर रहा है, उसी के ऊपर नीचे वहीं पे घूम रहा है। तो मेजोरिटी शेयर की सेम कहानी है, थर्टीन ई एम ए को गिव अप कर रहे हैं, उनको उसको कंक्लूसिवली गेन नहीं कर पा रहे, हम ये कह सकते हैं। तो 440 से 450 के जोन में रिवर्सल बनाई थी, तब इसे रिकमेंड किया था। पहला टारगेट सेवन फोर सेवेंटी फाइव था जो इस हफ्ते अचीव हो चुका है। अगर आप देखोगे इस हफ्ते का हाई है फोर एट्टी रुपीज़ का, तो ऑब्वियस है पहला टारगेट आ गया। जिन्होंने अपना प्रॉफिट बुक करना होगा कर लिया होगा, फर्स्ट टारगेट अचीव हो चुका है। अब जिन्होंने नहीं किया उनके लिए कंसर्निंग बात क्या है, 475 के ऊपर क्लोजिंग नहीं आई है। तो अगर आपने प्रॉफिट बुक कर लिया अच्छी बात है, आप इंतज़ार कर रहे हैं तो अगर 475 के ऊपर क्लोजिंग दे तभी 500 का इंतज़ार करना, ना तो अपना प्रॉफिट बुक करके निकल सकते हैं, ठीक है। लास्ट है मैकडॉवल्स यूनाइटेड स्पिरिट, इसको रिकमेंड किया था लास्ट हफ्ते ही। हाईएस्ट शेयर का 4 डिजिट का 1020 के आसपास का, और वहाँ से शेयर करेक्शन में आया और शेयर में एक ट्रेंड लाइन का support आ रहा था बेसिकली। लास्ट हफ्ते वहाँ पर बुलिश हरामी बनाया हुआ था, 875 का इंपॉर्टेंट लेवल था, तब इसे रिकमेंड किया था। अगेन इसमें अपना एक बार डेली चार्ट भी देख लेते हैं थर्टीन ई एम ए की हेल्प से, और फिर इस सेटअप में कंक्लूजन पे पहुंचते हैं। हम्म, तो इसलिए रिकमेंड किया गया था, ट्रेंड लाइन का support आ रहा था और आपका सब कुछ setup weekly chart setup setup strong था, बट कहानी सेम है। ये फ्राई इसकी फ्राइडे की कैंडल थी, थर्टीन ई एम ए को नहीं गेन कर पा रहा था, अगले 4 दिन में गिर गया। तो जितनी भी ट्रेड्स थी, कोटक थी और लास्ट हफ्ते मैकडॉवल्स थी और एक आपकी आरती थी, तीनों में ट्रिगर ये थे कि ये डेली चार्ट में थर्टीन ई एम ए गेन करे आप जंप करो, वो ट्रिगर ही नहीं हुए, थर्टीन ई एम ए गेन ही नहीं कर पाया शेयर और गिर गए। तो शेयर की क्लोजिंग 856 आई है, स्टॉप लॉस तो हिट हो चुका है, 860 का था। जिन्होंने लॉस बुक कर लिया अच्छी बात है, लेकिन इस शेयर का बड़ा इंपॉर्टेंट support है 850 का। थर्टीन ई एम ए गेन ना कर का पाने के कारण ये 850 तक गिर चुका है। स्टिल आपने नहीं लॉस बुक किया है तो सेटअप कोई बुरा नहीं है, अब स्टिल 840 का stop loss on weekly closing लेके वेट कर सकता है। आपने लॉस बुक कर लिया अच्छी बात है, आपको निकल जाना चाहिए। अगर स्टिल आप बैठे हुए हैं तो आप सिर्फ एक चीज़ कर सकते हैं, 840 का स्टॉप लॉस लेके ऑन वीकली क्लोजिंग बेसिस इंतजार कर सकते हैं। ये हिट हुआ तो श्योरली आपको एग्जिट कर देना चाहिए।
तो ये था 840 भी हम क्यों ले रहे हैं, हम इमोशनल नहीं हो रहे क्योंकि चार्ट में 850 का लेवल क्लियर कट नज़र आ रहा है। स्टिल गिर के ये 850 तक आ गया है, जो लास्ट होप है। अगर 850 टूटता है तो फिर ये वीकर हो जाएगा, 825 और 800 तक जा सकता है। तो इसलिए अगर बुक कर चुके हैं लॉस अच्छी बात है, नहीं तो ये लास्ट है लेवल जिसको आप देख सकते हैं, इसके बाद तो आपको निकलना ही पड़ेगा। तो ये थे इस हफ्ते के सेटअप विद their logic कि उनके पीछे क्या लॉजिक है। मैं उम्मीद करता हूँ ये सेटअप आने वाले हफ्ते में आपकी प्रॉफिटेबल ट्रेड करने में हेल्प करेंगे। साथ में जो हमने इतना डिस्कशन किया इसने कुछ तो आपको सिखाया होगा, मैं उम्मीद करता हूँ, और इसने आपको लॉजिकल ट्रेड करने की तरफ मोटिवेट भी किया होगा। तो इसी उम्मीद के साथ कि आने वाला वीक आप सबके लिए प्रॉफिटेबल हो, इस वीडियो को एंड करते हैं। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं ताकि हम ऐसी और वीडियो लेकर आएँ तो आपको कुछ सीखने को मिले, आप प्रॉफिटेबल ट्रेडिंग भी कर पाओ। तो इसी उम्मीद के साथ कि आने वाला वीक आपके लिए प्रॉफिटेबल हो, वीडियो एंड करते हैं। Thank you very much इस वीडियो को देखने के लिए। Happy trading.